फ्रेंड्स, कहते हैं कि मेहनत का फल और समस्या का हल देरी से ही सही लेकिन मिलता ज़रूर है। और कुछ ऐसी ही कहानी रही है हाल फ़िलहाल अपनी एक्टिंग से सभी का दिल जीतने वाले Rajveer Singh का। लेकिन फ्रेंड्स, इनका यह सफ़र इतना आसान नहीं था और यहाँ तक पहुँचने के लिए बहुत स्ट्रगल किया है। लेकिन कठिन से कठिन परिस्थितियों में भी उन्होंने हार नहीं माना और अपना काम जारी रखा और आज अपने एक्टिंग के चलते टीवी इंडस्ट्री में एक अलग ही पहचान बना ली। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम Rajveer Singh के लाइफ के वो सारे अनसुने राज जानेंगे जो शायद आप नहीं जानते होंगे और साथ ही जानेंगे उनकी लव लाइफ से जुड़ी कुछ पर्सनल इंटरेस्टिंग बातें। इसलिए वीडियो के अंत तक जुड़े रहिएगा। तो चलिए देर न करते हुए ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो का स्टार्ट करते हैं। लेकिन उससे पहले फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल में नए आए हैं और अभी तक किया नहीं है लाइक और सब्सक्राइब, तो जल्दी से कर दीजिएगा लाइक और सब्सक्राइब, क्योंकि आपका एक लाइक और एक सब्सक्राइब हमें मोटिवेट करता है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। चार सितंबर उन्नीस सौ छियासी को झज्जर हरियाणा के बहादुरगढ़ में एक किसान फैमिली में एक बहुत ही क्यूट बच्चे का जन्म हुआ, जिसे आज पूरी दुनिया Rajveer Singh के नाम से जानती है। इस समय इनकी age छत्तीस साल है और इनकी फैमिली में इनकी मम्मी और इनके पापा हैं। इनके पापा एक आर्मी ऑफिसर हैं और इनकी मम्मी एक house वाइफ हैं। ये अपने पेरेंट्स के सिंगल चाइल्ड हैं और सिंगल होने के कारण इनके पेरेंट्स इन्हें बहुत प्यार करते हैं। जैसा कि हमने आपको पहले ही बताया, ये किसान फैमिली से बिलोंग करते हैं, इसलिए इनकी फैमिली का कहना था कि हमारे यहाँ या तो देश की सेवा के लिए आर्मी ज्वाइन की जाती थी या फिर परिवार की सेवा के लिए खेती बाड़ी। फिर क्या था, इन्होंने दूसरे ऑप्शन के लिए हाँ कर दिया और इन्होंने बचपन से ही खेती बाड़ी करना शुरू कर दिया और करीब 16 साल तक खेती बाड़ी की और साथ ही साथ पढ़ाई भी कर रहे थे। और इन्होंने अपनी स्कूलिंग दाबोदा के गवर्नमेंट सीनियर सेकेंडरी स्कूल से कंप्लीट की। पर बचपन में Rajveer का सपना था कि वो एक साइंटिस्ट बने, लेकिन उनकी मैथ काफ़ी वीक थी, इसलिए उनका इंटरेस्ट टाइम के साथ बदलता गया। और धीरे धीरे जब ये समझदार हो गए तो इन्होंने serial देखना शुरू कर दिया और देखते ही देखते इनमें actor बनने का सपना पनपने लगा। इन्होंने अपनी फैमिली को बताया कि मुझे actor बनना है, लेकिन इनकी फैमिली ने इनकी एक ना सुनी। पर जैसा कि कहा जाता है कि समय सब कुछ ठीक कर देता है, और वैसा ही हुआ। उनकी फैमिली ने भी उनके सपने को एक्सेप्ट किया और जाने का परमिशन दे दिया। उसके कुछ दिनों बाद ही ये मुंबई चले गए और वहाँ पर अपने खर्चे को चलाने के लिए छोटे मोटे काम करने शुरू कर दिए और इन्होंने एक्टिंग के फील्ड में भी काम की तलाश करनी शुरू कर दी। लेकिन स्टार्टिंग में दर दर भटकने के बाद उन्हें कोई काम न मिल सका। लेकिन Rajveer ने अपनी काबिलियत पर भरोसा रखते हुए ऑडिशन देने जारी रखे और फिर कुछ महीनों तक उनके संघर्षों के बाद उन्हें टीवी सीरियल्स और मूवीज में बहुत छोटे छोटे ही सही लेकिन काम मिलने शुरू हो गए। स्टार्टिंग में इन्होंने कुछ एडवर्टाइजमेंट में भी काम किया था। हालांकि यह काम इतने भी पैसे नहीं दे पाते थे कि इनका गुजारा ठीक तरीके से हो सके, लेकिन इन्होंने हार नहीं मानी और कोशिश करते गए और लगातार ऑडिशन देते गए। करीब तीन साल के बाद साल 2014 में उन्हें उनका पहला serial मिला, जो बॉलीवुड प्रोड्यूसर और actor विक्रम भट्ट ने होस्ट किया था और इस serial का नाम था इश्क स्किल्स। इस serial में उन्होंने कुछ ही एपिसोड किए थे, जिसमें उनके कैरेक्टर का नाम Rajveer और समर था।
लेकिन मेन रोल मिलने में इन्हें काफ़ी टाइम लगा, लेकिन फाइनली इन्हें मेन रोल करने का चांस मिल ही गया। पंखुड़ी अवस्थी के अपोजिट वो स्टार प्लस के serial kya kasoor hai amla के में अबीर आनंद के रोल में नजर आए। उसके बाद इन्हें एक और serial में मेन रोल में काम करने का चांस मिला और वो serial था सूफियाना प्यार मेरा, जिसमें इनके अपोजिट हेली शाह नजर आई और ये serial स्टार भारत में टेलीकास्ट किया गया था। इसके बाद साल 2020 में इन्हें स्टार प्लस की ही दो और serial ऑफर किए गए, जैसे dil jaise dhadke dhadakane do और कुर्बान हुआ। पर dil jaise dhadke dhadakane do serial कोविड की वजह से ज्यादा दिन नहीं चल सका। पर Rajveer Qurbaan hua serial में करण जुडवानी को हटाकर मेन रोल की पोजीशन पाने में कामयाब रहे। इस serial में उन्होंने नील ध्यानी का रोल प्ले किया था और उनका यह रोल आज उनके फैंस के बीच काफी पॉपुलर है। वैसे इस साल वो अमेजॉन प्राइम मेडिटी पर बॉलीवुड मूवी मिस्टर कबड्डी से अपना सिल्वर स्क्रीन डेब्यू भी कर चुके हैं। और हाल फिलहाल ये स्टार प्लस का serial Udti ka naam rajjo में celesti Bairagey के अपोजिट Arjun के रोल में नजर आ रहे हैं और इनके रोल को स्टार्टिंग से ही काफी पसंद किया जा रहा है। वैसे आपको बता दूं, इन्होंने अब तक जितने भी serial किए वो सभी स्टार के साथ ही किए। आपको इनके सारे रोल्स में से कौन से रोल्स आपके फेवरेट लगे, हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। वैसे ये धर्मेंद्र, दिलीप कुमार, नाना पाटेकर और रणबीर कपूर की एक्टिंग को बहुत एडमायर करते हैं। वैसे मैं आपको बता दूं, singing in the ring and the funny girl उनके दो सबसे फेवरेट मूवीज रहे हैं। बात करें इनके लव लाइफ की तो ये अपनी girlfriend अनागा को डेट कर रहे हैं और ये आज से ही नहीं बल्कि जब से ये टीवी इंडस्ट्री में आए हैं तब से दोनों एक दूसरे को डेट कर रहे हैं। वैसे मैं आपको बता दूं, इनकी girlfriend अनागा का टीवी इंडस्ट्री से कोई लेना देना नहीं है, लेकिन ये कारपोरेट फील्ड में जॉब करती हैं और Rajveer खुल्लम खुल्ला अपनी रिलेशनशिप को सोशल मीडिया पर एक्सेप्ट करते रहे हैं। पर केवल अनागा ही नहीं, Rajveer के बचपन के दोस्त और उनके बेस्ट फ्रेंड चीची भी इस इंडस्ट्री से नहीं है। इनफैक्ट Rajveer कहते हैं कि इस इंडस्ट्री में उनके कोई दोस्त नहीं है। इसकी वजह क्या हो सकती है, आपको क्या लगता है? क्या इस इंडस्ट्री में कोई किसी का सगा नहीं है या फिर और कोई वजह हो जो आपको लगती हो? कमेंट करके अपनी बात जरूर शेयर कीजिएगा। आइए फ्रेंड्स, इनके कुछ फैक्ट्स भी जान लेते हैं। Rajveer को ट्रैवलिंग करना बहुत पसंद है, Rajveer को सिंगिंग करना बहुत पसंद है और Rajveer को डांस करना बहुत पसंद है। Rajveer फिटनेस फ्री हैं और रोजाना जिम जाना पसंद करते हैं। तो फ्रेंड्स, यह रही Rajveer Singh की छोटी सी लाइफ स्टोरी। अगर ये वीडियो आपको थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो जल्दी से कर दीजिएगा एक लाइक और ऐसे इंटरेस्टिंग एंड इंस्पायरिंग वीडियो देखते रहने के लिए हमारे चैनल को Subscribe करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। Thank you for watching this video. Bye bye, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Love you friends.